हेलो दोस्तों स्वागत है आपका वर्च्वल टूर चैल पर दोस्तों आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से राजस्तान की सबसे सुन्दर राजदानी जैपुर और वहाँ की सबसे सुन्दर जगों के बारे में बताने जा रही हूं राजस्तान राजाओं माराजाओं की नगरी कहलाती है जैपुर की सुन्दर्ता की अगर बात करें तो जैपुर की सुन्दर्ता के चर्चिक पूरी दुनिया में किये जाते हैं जैपुर राज़तानी पर माराज सवाई जैसिंग दुतिय ने शासन किया था और अपने शासंकाल में जैपुर के विकास के लिए निरंतक काम किया। राजा सवाय जै सिंग दुतिय ने साल 1727 में जैपुर नगरी बसाई थी जो उस समय की पहली नगरी थी जो पूरे प्लानिंग से बसाई गई थी और विद्यादर भटचारिया ने इसे डेजाइन किया था। इयर 1876 में वेल्स की राजकुमार एलबर्ट एडवर्ट और रानी विक्टोरिया ने भारत का दौरा किया था। गुलाबी रंग महमानों के स्वागत को दर्शाता है इसी लिए जैपुर के महराजा राम सिंग जी ने महमानों का स्वागत करने के लिए पूरी जैपुर सिटी को गुलाबी रंग से रंगवा दिया और तभी से इसे तिंक सिटी भी कहा जाने लगा। ये शहर तीन ओर से अरावली पहाणों से घिरा हुआ है। जैपुर फेमस टूरिस्ट डेस्टिनेशन में से एक है। दोस्तो इस शहर का सबसे इंट्रेस्टिंग लेंडमार्क अपनी गुलाबी जालीदार खिडकियों और बालकनी के लिए फेमस है। जिसे हवा महल कहते हैं जो 1799 में माराजा सवाई प्रताप सिंग ने बनवाया था। हवा महल में 953 खिडकियां हैं। जैपुर का सबसे सुन्दत टूरिस्ट अट्रैक्शन हैं जंतर मंतर जो एस्ट्रनॉमिकल अब्जवेटरी के नाम से भी पैचाना जाता है। राजा जै सिंग ने इस अब्जवेटरी का निर्मान का काम 1724 में स्टार्ट किया था और 1734 में ये कारियर पूरा किया गया। दोस्तों आई है अब चलते हैं सबसे सुन्दर मंदीर की ओ जो बिरला मंदीर के नाम से जाना जाता है। ये मंदीर मोती डुंगरी केले के नीचे बना हुआ है। ये लक्ष्मी नाराइन जी का मंदीर है। क्या आप जानते हैं जिस जगह पर ये मंदीर का निर्मान किया गया है उस जगह को जैपूर के महराजा ने बिरला को केवल एक रुपए की अलपराशी में दी गई थी। ये मंदीर बिरला परिवार ने मिलकर 1988 में बनवाया था। ये वाइट मार्बल से बनाया गया है। आएए दोस्तों आपको ले चलते हैं राजा के महल में आमेर फूट ये राजा मान सिंग और सवाई जई सिंग ने बनवाया था। ये जैपूर की प्राइम एक्ट्रेक्शन्स में से एक है। इस के लिए का आकिटेक्चर बड़ा ही विशाल है। ये राजेस्तान का सबसे बड़ा कीला कहलाता है जहां बॉलिवूट और हॉलिवूट की कई सुपरेट फिल्मों की भी शूटिंग की जा चुकी है। आएए अब चले उस किले की ओर जो आमेर की शुरक्षा को ध्यान में रखते हुए सवाए राजा जैसिंग ने 1734 में बनवाया था। नारगड किला जहां से पूरे शेहर का नजारा बहुती कुपसूरत नजर आता है। दोस्तों क्या आप जानते हैं इसे हॉंटेड पैलिस भी कहा जाता है क्यों ये जाने के लिए वर्च्वल टूर चैनल पर बने रही है। जैपूर के एट्रेक्शन्स की लिस्च की अगर हम बात करें तो लिस्च बढ़ती ही चली जाएगी। जैसे सिटी पैलिस, जल महल, अक्षरदाम टैंपल, शीष महल, कनक पृंदावन गाडन और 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 भी कई एट्रेक्शन्स है। जैपूर की बात हो, तो वहां के डिलिश्यस फूड की बात ना हो, तो हमारा यह सफर अधूरा होगा। जब कभी जैपूर आओ, तो प्याच की कचोरी, डाल बाटी चूर्मा, घेवर, गोल गप्पे, कांजी वड़े, धई वड़े, चाट आइटम्स, सरस डेडी फार्म के स्वादिश प्रुडक्स भी ट्राई कर सकते हैं। आओ अब चले जैपूर के मार्केट की और, यहां के फेमस मार्केट है, जोरी बजार, जहां आपको अच्छी डिजाइन्स की ज्वेल्री मिल जाएगी, त्रिपोलिया बजार, जो लाक और डिफरेंट बैंगल्स के लिए फेमस है, चांदपुल बजार, जहां आपको मार्केट से, दोस्तों जैपूर अपने आप में इतनी बड़ी सिटी है, कि चर्चा नेवर एंडिंग है, कुछ प्रमुक बाते आपसे शेर करने की कोशिश की है, तो अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो, तो लाइक बटन को प्रेस कर दीजिएगा, और अपने फ्रे